नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज आप देख रहे हैं जीके क्वेश्चन सीरीज का भाग सोलहवां। और इस वीडियो में आप देखेंगे एमसीक्यू क्वेश्चन जो विभिन्न प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए उपयोगी हैं और अक्सर ये विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीट भी होते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि देने के लिए भारत में 23 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? आपके उत्तर इस प्रकार से हैं, विद्रोह दिवस, श्रद्धांजलि दिवस या शहीद दिवस या फिर विरोध दिवस। इन सभी प्रश्नों के उत्तर आप साथ साथ कमेंट सेक्शन में भी दे सकते हैं और वीडियो के अंत में भी आप अपना स्कोर बताकर बता सकते हैं कि आपने कितना स्कोर किया है, आपके कितने प्रश्न ठीक गए हैं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर, शहीद दिवस के रूप में पुण्यतिथि को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष तेईस मार्च को। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, सारागढ़ी की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? सारागढ़ी की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? आपके ऑप्शन है अठारह सौ सतासठ में, अठारह सौ सतानवे में या फिर अठारह सौ चौवन या अठारह सौ अठहत्तर में। तो सारागढ़ी की जो लड़ाई है वो अठारह सौ सतानवे में लड़ी गई थी, जो कि सही उत्तर इसके ऑप्शन नंबर दो के ऊपर है। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? राजकोट से, मेरठ से, बरेली से या फिर चंपारण से? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो, मेरठ से भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से किसे आदरपूर्वक भारत का वयोवृद्ध पुरुष कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे आदरपूर्वक भारत का वयोवृद्ध पुरुष कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को, लाल बहादुर शास्त्री को, राजेंद्र प्रसाद को या फिर विपिन चंद्रपाल को? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर एक के ऊपर, दादा भाई नौरोजी को। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच, शिकागो यूएसए में वह विश्व धर्म सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था जिसमें स्वामी विवेकानंद की धर्म विषयक अभिव्यक्ति को एक मुख्य आकर्षण के रूप में शामिल किया गया था? अठारह सौ उनानवे में, अठारह सौ बयासी में या फिर अठारह सौ तिरानवे में या फिर उन्नीस सौ अठहत्तर में। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर अठारह सौ तिरानवे में। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर छः, वर्ष अठारह सौ चौवन में भारत की पहली कपास मिल की स्थापना कताई मिल के रूप में डैश में की गई थी। वर्ष अठारह सौ चौवन में भारत की पहली कपास मिल की स्थापना कताई मिल के रूप में कहाँ की गई थी? आपके ऑप्शन हैं दिल्ली में, बम्बई में, मद्रास में या फिर कोलकाता में। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो के ऊपर, बम्बई में कताई मिल की स्थापना की गई थी अठारह सौ चौवन में। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सात, लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे? लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, बैंक ऑफ बड़ौदा के या फिर पंजाब नेशनल बैंक के। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर चार के ऊपर, पंजाब नेशनल बैंक के जो संस्थापक थे वो लाला लाजपत राय जी थे। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ, स्वामी विवेकानंद के गुरु का क्या नाम, नाम क्या है? स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या है? रमन महर्षि, परमहंस योगेंद्र, आदि शंकराचार्य, रामकृष्ण परमहंस। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर चार के ऊपर, रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम था। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ, वयोवृद्ध स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी, नारीवाद सावित्रीबाई फुले भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से हैं? वयोवृद्ध स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवाद सावित्री बाई फुले भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से हैं? राजस्थान से हैं, गुजरात से हैं या महाराष्ट्र से या फिर ओडिशा से? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर, महाराष्ट्र से। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दस, बॉम्बे जो आज मुंबई है में गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला किस वर्ष रखी गई थी? बॉम्बे में गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला किस वर्ष रखी गई थी? 1905 में, 1913 में, 1915 में या फिर 1920 में? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो के ऊपर, 1913 में गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला रखी गई थी। प्रश्न नंबर देखते हैं ग्यारह, गदर पार्टी का गठन किस वर्ष में हुआ था? गदर पार्टी का गठन किस वर्ष में हुआ था? 1921 में, 1918 में, 1915 में या फिर 1913 में? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर चार के ऊपर, 1913 में गदर पार्टी का गठन हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन आंध्र केसरी के नाम से जाने जाते हैं? निम्नलिखित में से कौन आंध्र केसरी के नाम से जाने जाते हैं? खान अब्दुल गफ्फार खान, महात्मा गांधी, चित्तरंजन दास, टी प्रकाशम। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर चार, टी प्रकाशम को ही आंध्र केसरी के नाम से जाना जाता है और टी प्रकाशम ही आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री भी थे। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तेरह, अठारह सौ सत्तावन की भारतीय क्रांति प्रभावी रूप से किस शहर में समाप्त हुई थी?
अठारह सौ सत्तावन की भारतीय क्रांति प्रभावी रूप से किस शहर में समाप्त हुई थी? ग्वालियर में, अमृतसर में, लखनऊ में या फिर वडोदरा में? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर एक, ग्वालियर में। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौदह, स्वामी विवेकानंद ने वर्ष में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। स्वामी विवेकानंद ने किस वर्ष में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी? अठारह सौ छिहत्तर में, अठारह सौ सत्तानवे में, अठारह सौ निन्यानवे में या फिर अठारह सौ बयासी में? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो, अठारह सौ सतानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? आपके ऑप्शन है बेलगाम अधिवेशन में, कलकत्ता अधिवेशन में, लाहौर अधिवेशन में या फिर त्रिपुरी अधिवेशन में। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर दो के ऊपर है, कलकत्ता अधिवेशन में भारत का जो राष्ट्रीय गान है जन गण मन पहली बार गाया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, विदेशी भूमि पर तिरंगा फहराने वाले पहले भारतीय का नाम क्या था? विदेशी भूमि पर तिरंगा फहराने वाले पहले भारतीय का नाम क्या था? एनी बेसेंट, लक्ष्मी सहगल, बीकाजी कामा, बेगम हजरत महल। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर, बीकाजी कामा के द्वारा तिरंगा फहरान, जो पहली बार तिरंगा विदेशी धरती पर फहराया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सतारह, कांग्रेस का वह अधिवेशन कहाँ पर हुआ था जिसमें उसके उद्देश्य के रूप में भारत के लिए पूर्ण स्वराज प्राप्त करने का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था? अगर आपके ऑप्शन इस प्रकार से रहेंगे, कलकत्ता में, मद्रास या नागपुर या फिर लाहौर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है लाहौर अधिवेशन के इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह, चंपारण सत्याग्रह का संबंध किससे था? चंपारण सत्याग्रह का संबंध किससे था? इस प्रश्न का जो सही ऑप्शन है वो है नील, मिल मालिकों का, ताउन, भूमि के नए निर्धारण के लिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चंपारण सत्याग्रह का संबंध नील की खेती से था। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस, महात्मा गांधी जनवरी 1915 में कहाँ से भारत वापस लौटे थे? महात्मा गांधी जनवरी 1915 में कहाँ से भारत लौटे थे? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, दक्षिण अफ्रीका से, इंग्लैंड से, यूएसए से या फिर रूस से। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ए के ऊपर, दक्षिण अफ्रीका से। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर बीस, भारत की आत्मा गांवों में निवास करती है, यह कथन किसका है? भारत की आत्मा गांवों में निवास करती है, यह कथन किसका है? विनोबा भावे का, जयप्रकाश नारायण का, जवाहरलाल नेहरू का या फिर महात्मा गांधी जी का?
इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर चार, महात्मा गांधी जी के द्वारा ही कहा गया था, भारत की आत्मा गांवों में बसती है, गांवों में निवास करती है। ये थे 20 एमसीक्यू क्वेश्चन जो कि विभिन्न प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए उपयोगी हैं। और आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आप आज का स्कोर आपका क्या रहा। और यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है और आप इस प्रकार के और नए नए कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए नए नए क्वेश्चन चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें। धन्यवाद।